अस्सलाम वालेकुम आज मैं आपके साथ chocolate cake की recipe share कर रही हूँ। ये केक बहुत ही स्पंजी और बहुत ही सॉफ्ट सा केक बनता है, आप ज़रूर ट्राई करें। यहाँ मैंने हाफ़ कप वार्म वाटर लिया है और वन टीस्पून कॉफ़ी ऐड किया है। कॉफ़ी पाउडर ऐड कर देंगे और मिक्स करके एक साइड रख लेंगे। और ड्राई इंग्रेडिएंट्स में मैंने मैदा लिया है one cup. Two tablespoon मैदा निकाल लेंगे और कॉर्नफ्लोर ऐड कर देंगे two tablespoon. One teaspoon baking powder add करेंगे। One third cup cocoa powder. इसे इसे अच्छे से छानेंगे और रख देंगे, मिक्स कर देंगे। ये देखिए अच्छे से छान लें आप और फिर मिक्स कर देंगे और एक साइड रख लेंगे। अब हम यहाँ दो अंडे लेंगे। इसे अच्छे से बीट करते हुए चीनी ऐड करेंगे। वन कप चीनी है, इसे हमें थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना है और बीट करना है। आप स्लो पे ही बीट करें। ये देखिए अच्छे से बीट हो चुका है, चीनी अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। अब हम इसमें one fourth cup oil add करेंगे, वेजिटेबल ऑयल। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और बीट करते जाएंगे दो से तीन मिनट के लिए। ये देखिए अच्छे से बीट हो चुका है। अब हम इसमें ड्राई इंग्रेडिएंट्स डालेंगे, ऐड करते जाएंगे, थोड़ा थोड़ा पोर्शन में ऐड करें और मिक्स करें। फोल्ड कट मेथड अप्लाई करेंगे और मिक्स करते जाएंगे, धीरे धीरे मिक्स करेंगे। देखिए फोल्ड कट मेथड से मिक्स करते जाएंगे और अब हम इसमें जो कॉफ़ी का पानी था ना वो ऐड कर देंगे, कॉफ़ी मिक्सचर। इसे भी थोड़ा थोड़ा करके ऐड करेंगे और मिक्स करते जाएंगे। ऐसे ही आप मिक्स करें। Two tablespoon milk add करेंगे, इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। यहाँ मैंने विनीगर ऐड किया है वन टेबल स्पून, ये लास्ट में ऐड करेंगे और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए केक का बैटर बन चुका है। केक बैटर को केक टिन में ऐड कर देंगे जो कि ग्रीस किया हुआ है और बटर पेपर भी लगा दिया था मैंने, इसमें बैटर ऐड हो चुका है। अब हम इसको ओटीजी में रख देंगे तीस से चालीस मिनट के लिए। मैंने प्री हीट कर लिया था ओटीजी को, आप चाहे तो अवन में भी बना सकते हैं दस मिनट के लिए। वन एटी डिग्री पे प्री हीट कर लें और थर्टी टू फोर्टी मिनट के लिए बेक कर लें। ये देखिए थर्टी टू फोर्टी मिनट्स हो चुके हैं, केक बन चुका है। आप चेक कर सकते हैं स्कीवर से। अब हम इसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे chocolate cake को। ये देखिए सॉफ्ट सा स्पंजी सा केक बन चुका है। अब हम इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। यहाँ मैंने गनाश रेडी कर लिया है, आप चाहे तो चॉकलेट सॉस भी बना के लगा सकते हैं इस पर।
ये देखिए, मैंने इस पर अप्लाई कर दिया है गनाश और साथ में डार्क चॉकलेट से गार्निश कर दिया है। मैंने ये chocolate cake को 10 से 15 मिनट के लिए फ्रिज में रख दिया था और अब हम सर्व कर लेंगे। I hope आपको ये chocolate cake pasand aaye. पसंद आए तो video को like kijiye, share kijiye, कमेंट कीजिए। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए और ये chocolate cake ज़रूर बनाएं। ये देखिए केक को मैं अब कट करके दिखा रही हूँ, कितना स्मूथ सा और स्पंजी सा केक बना है। एक पीस कट करके दिखाती हूँ मैं। देखिए बहुत ही टेस्टी लगता है और बहुत इजी सी recipe है। I hope आपको pasand aaye. आप ये केक न्यू ईयर में बनाएं या फिर क्रिसमस में ये recipe ट्राई करें और इंजॉय करें chocolate cake. Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।